हेलो दोस्तों, राम शिव पुराण चैनल में आप सबका स्वागत है। आप लोग कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद होगी अच्छे हैं। राम शिव पुराण चैनल में आप सबका स्वागत है। देखिए, कल आ, आपको छोटी सी हमने कथा सुनाई थी, आज आपके उस, उस उससे आगे, उससे कल जो बताई थी, छोड़ी थी, वहाँ उससे आगे की कथा आपको और पढ़कर सुनाती हूँ। जी ने कहा, महान भाव सूत जी, आप सर्वज्ञ सर्वज्ञ हैं, महामती हैं और आपकी कृपा के प्रसाद के मैं बारंबार कृतार्थ हुआ हूँ। जो इस इतिहास को सुनकर मेरा मन अत्यंत आनंद से निमग्न हो रहा है। अतः अब भगवान शिव से प्रेम बढ़ाने वाली शिव संबंधी और दूसरी कथा को भी कहिए। सूत जी कहते हैं, शौनकादि सुनो, मैं दूसरे सामने गोपनीय कथा वस्तु का भी वर्णन करूंगा, उसे सुनो, क्योंकि तुम शिव भक्तों से अग्रगण्य और वेद देवताओं में श्रेष्ठ हो। समुद्र के निकटवर्ती प्रदेश में एक बासकाल नामक ग्राम था, जहाँ वैदिक धर्म से विमुख महापापी दुष्ट निवास करते थे। वे सब के सब बड़े दुष्ट हैं। उनका मन दूषित विषय भागों में ही लगा रहता था। वे न देवताओं पर विश्वास करते थे और न अपने भाग पर। वे सभी कुटिल वृत्ति वाले थे, किसानी करते थे, भांत भांत की धातक अस्त्र शस्त्र रखते थे। वे अव्यचारी और खल हैं। ज्ञान वैराग समृद्ध का सेवन ही मनुष्य के लिए परम पुरुषार्थ है। इन बातों को से वे बिल्कुल नहीं जानते थे। वे सभी पशु बुद्धि वाले हैं। जहाँ ऐसे दुर्जकों में हो वहाँ के मन वर्णों के विषय में क्या कहा जा, कहा जाए। इन वर्णों के लोग भी जो उन्हीं की बात कुछ भी विचार रखने वाले स्वधर्म विमुख एवं खल, वे सदा कुकर्म में लगे रहते हैं, नित्य विषय भोगों में ही डूबी रहते हैं। वह की स्त्रियां भी कुटिल स्वभाव की हैं, स्वेच्छाचारिणी, पापा, सख्त कुसंगित विचार वाली और व्यभिचारिणी है। वे सदव्यवहार तथा सदा व्यवहार से सर्वदा शून्य है। इस प्रकार वहाँ दुष्टों को का ही निवास है। वहाँ बासकाल नामक ग्राम में किसी भी एक विदुग नाम नामधारी ब्राह्मण रहता था। वह एक आश्रम था, दुरात्मा और महापापी था। यदि उसकी स्त्री बड़ी सुंदर थी और कुमार्ग पर चलता रहता था। उसनी पत्नी का उसनी पत्नी का नाम चंचला था। वह सदा उत्तम चंद धर्म के पालन में लगी रहती थी, तो भी उसे छोड़कर वह दुष्ट ब्राह्मण वैश्यगामी में हो गया था। इस तरह को कर्म लगे हुए विदुंग के बहुत वर्ष व्यतीत हो गए। उसकी स्त्री चंचलता चंचला काम से पीड़ित होने पर भी स्वधर्मनाश के भय से कलेश सहकर भी दीर्घकाल तक धर्म में भ्रष्ट नहीं हुई। परंतु दुराचारी पति के आचरण से प्रभावित हो जाके कारण चलकर वह स्त्री भी दुराचारी हो गई। तो दोस्तों, आज हमने आपको एक स्त्री के, के बाल काल के नामक जो बालक था उसके बारे में बताइए। कल आपको और छोटी सी कथा शिव जी के जो कही हुई है, लीला रची उनके लिए, उनके बारे में बताएंगे। दोस्तों, ये हमारी आपको शिव पुराण छोटी सी कथा पढ़ी अच्छी लगी हो तो लाइक करिए मेरे चैनल से। बोलो शंकर भगवान। दोस्तों, गरुड़ पुराण चैनल में आप सबका स्वागत है। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद होगी अच्छे हैं। आज आपको गरुड़ पुराण के आगे की कथा बताते हैं। जो प्रेत प्रतिदिन रात दिन में दो सौ सैतालीस योजन चलता है। प्रेत जो लोग होते हैं, मार्ग में आए हुए इन सोलह पुरों यानी सोलह नगरों में पार करके पात की व्यक्ति धर्मराज के भवन में आता है या जाता है। सौम्यपुर यानी सौरपुर, न, नगेंद्र भवन और गंधर्वपुर, शैलागल, कौंचपुर, क्रूरपुर, विचित्र भवन, <clears throat> ब्रह्मपदपुर और सीता त्रयपुर तथा बहुभीतपुर पार करके इनके आगे यमपुरी में धर्मराज का भवन स्थित है। जो हमारे यमराज यमराज लोग हम लोगों को जब मृत्यु हो जाती है आदमी को लेने आते हैं तो उन धर्मराज के बारे में बताया है कि उनका वहाँ भवन स्थित है। कहाँ पर? बहुविधपुर को बहु बहुभातपुर उनका नाम का एक शहर है, वहाँ पर यमराज का भवन और निर्माण है। यमराज के दूतों को पापों से बदा हुआ पापी जीव रास्ते भर हाहाकार करता है, रोता हुआ अपने घर को छोड़कर छोड़ करके यमपुरी को जाता है। इस प्रकार गरुड़ पुराण के अंदर कर सारों द्वार में पापी उसी लोक तथा परलोक में दुख का निरूपण करता है। तो इसलिए आपको पहला नाम, ये नाम का पहला पूरा अध्याय शुरू हो गया है, साठ दो हैं। कल आपको दूसरा अध्याय पढ़कर सुनाएंगे। बोलो गरुड़ भगवान की जय। दोस्तों, ये हमारा ये पढ़ने का गरुड़ पुराण आपको समझ में आ रहा हो तो लाइक करें, और नहीं भी समझ में आ रहा तो भी लाइक करें। ये कमेंट कर, कमेंट करके बताएं गलती है या सही है। बोलो गरुड़ भगवान की।